Hello students, welcome to all of you. Here's your science and maths teacher nancymam. So आज हम Class 9 का 11 चैप्टर कंटिन्यू कर रहे हैं। numericals इसके हमारे रह गए थे power and energy के बेस पर। Power energy के बारे में पहले पढ़ चुके हैं, इसके बेस पर आज हम numericals करते हैं। तो power की यूनिट हमने पढ़ी थी वाट, power होती क्या थी work डन अपॉन में टाइम। तो हम पहले क्या करते हैं, इसका फॉर्मूला ही लिख लेते हैं, power क्या होती है work डन अपॉन में टाइम। अब हमने पिछले वीडियोस में ये भी पढ़ा है कि work done, energy, potential energy, kinetic energy, ये सब क्या होती है, सेम होती हैं। तो work डन को मैं energy भी लिख सकती हूँ, और अगर मैं किसी हाइट की बात करती हूँ तो हाइट पर हम कौन सी energy यूज़ करते हैं, पोटेंशियल energy ऑलमोस्ट यूज़ करते हैं, बिकॉज उसका फॉर्मूला क्या होता है एम जी एच, और उसमें हाइट वर्ड आ जाता है। तो इसलिए हम पोटेंशियल energy को ऑलमोस्ट किस, मतलब पोटेंशियल energy की वैल्यू हम कहाँ पर यूज़ करते हैं, जहाँ पर हाइट की बात आ रही है। तो अब इस चैप्टर क्वेश्चन में हम पहले देख रहे हैं कि हाइट की बात आ रही है, तो यानी कि जो energy यूज़ होगी वो पोटेंशियल energy होगी। तो work डन भी क्या होता है, एक तरह की energy होती है। तो मैं work डन की जगह क्या पोटेंशियल energy लिख सकती हूँ, लिख सकते हैं। तो यहाँ पर टी, पोटेंशियल energy की वैल्यू क्या होती है एम जी एच, और नीचे क्या आ गया टी, यानी कि जो power की वैल्यू है हम और भी क्या लिख सकते हैं एम जी एच अपॉन में टी, बिकॉज work डन क्या होता है एक तरह की energy हम पढ़ चुके हैं, और energy कौन सी ले रहे हैं हम पोटेंशियल energy, और उसकी वैल्यू क्या है एम जी एच, और नीचे क्या आ गया टी। तो हम अपना क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है हमारा two girls each of weight 400 newton. अब देखो वेट और मास में हम ये डिफरेंस पहले ही पढ़ चुके हैं, ठीक है। फोर सौ, सॉरी, वेट और मास में क्या डिफरेंस होता है, मास तो होता है क्वांटिटी ऑफ मैटर, कि किसी चीज़ में कितनी क्वांटिटी है, वो कितने केजीज की है। वेट क्या होता है, जिस फोर्स से जो ग्रेविटी है वो उसको अपनी तरफ खींच रही है, यानी कि वेट क्या होगा एक तरह का हमारा फोर्स हो गया। तभी उसकी वैल्यू क्या दी हुई है न्यूटन में, क्योंकि काफ़ी बच्चे यहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं कि वेट की वैल्यू तो केजी में आनी चाहिए, और हम पिछले चैप्टर्स में पढ़ चुके हैं कि जो वेट और मास में डिफरेंस है वो क्या है, मास होता है केजी में और वेट क्या होता है वो फोर्स जिससे जो कोई ग्रेविटी है वो अपनी तरफ किसी ऑब्जेक्ट को खींच रही है। तो एफ क्या, वेट क्या हो गया हमारा फोर्स हो गया एक तरह का, इसलिए यहाँ पर क्या दिया गया न्यूटन। तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, वेट भी लिख सकते हैं और फोर्स भी लिख सकते हैं। तो पर क्वेश्चन में क्या गिवन है वेट, तो हम यहाँ पर वेट से ही इसे डिफाइन करेंगे, ठीक है। वेट एक तरह का क्या है, फोर्स है, तो फोर्स की वैल्यू हमारे पास क्या होती है मास इंटू एक्सेलरेशन, और ग्रेविटी की बात हो रही है तो एक्सेलरेशन की क्या वैल्यू आ जाएगी एम जी, मतलब जो 400 न्यूटन है वो किसकी वैल्यू है एम जी की। अगर हम आगे क्वेश्चन में इसे यूज़ करना चाहें एम जी की फॉर्म में भी इसे यूज़ कर सकते हैं। आई रिपीट कि वेट क्या है एक तरह का फोर्स, और फोर्स की वैल्यू क्या होती है मास इंटू एक्सेलरेशन। और जब मैंने आपको बताया गया है कि ग्रेविटी वाले चैप्टर में या ग्रेविटेशनल की जहाँ पर बात हो तो ए की जगह हम क्या लेते हैं जी, तो एम जी यहाँ पर हमने ले लिया, यानी कि एम जी की वैल्यू क्या है 400 न्यूटन, ठीक है। यहाँ पर टू गर्ल्स हैं ए एंड बी, जिनका वेट क्या है 400 newton. Climb a rope through a height, अब उस रोप की हाइट क्या है हमारी 8 मीटर, यानी कि सेम रोप पर चढ़ रही है या दो रोप्स हो सकती हैं, मतलब उनकी हाइट क्या है वो सेम है। एच क्या हो गया हमारा 8 मीटर दोनों के केस में, ए और बी के केस में, और वेट भी क्या हो गया 400 न्यूटन दोनों के केस में। अब टाइम दे रहे हैं कि ए ने कितना टाइम लिया 20 second, so time taken by A, मतलब फर्स्ट गर्ल ने कितना लिया 20 सेकेंड, और टाइम बाय बी कितना लिया गया 50 सेकेंड। फाइन। तो हाइट और वेट तो दोनों का सेम है और टाइम दोनों का क्या है अलग। हमें क्या निकालना है, दोनों की power निकालनी है। तो power पहले हम किसकी निकाल सकते हैं, power फॉर गर्ल ए।
ए के बारे में power की वैल्यू क्या होती है हमारे पास, एम जी एच बाय में टी। तो यहाँ लिख देंगे हम एम जी एच बाय में टी। तभी हमने आपको पहले फॉर्मूला बताया था कि यहाँ पर एम जी एच बाय में टी भी ले सकते हैं, बिकॉज अगर मैं work डन बाय टाइम लेती हूँ तो work डन का तो यहाँ पर कोई कॉन्सेप्ट है ही नहीं, तो हम किसकी वैल्यू ले सकते हैं, एम जी एच बाय में टी। ठीक है, तो एम जी एच बाय में टी हमने ले लिया। एम की वैल्यू क्या है या फिर मास या वेट की वैल्यू क्या है, नहीं गिवन है यहाँ पर एम की वैल्यू, तो हम किसकी वैल्यू ले सकते हैं, एम जी की, जो कि हमने स्टार्टिंग में निकाल ली थी। तो एम जी की वैल्यू क्या हो जाएगी, 400। तो एम जी की वैल्यू मैंने क्या लिख दी, 400, और एच की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी, 8, और टी की वैल्यू हमारे पास ए गर्ल के लिए क्या है, 20। तो यहाँ पर हम कैंसिल कर सकते हैं 20, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, 160 वाट या फिर joule per second. Power for girl A क्या आ गई, M G H by T. यहाँ पर जो वैल्यूज पुट करी हमारी क्या आ गई, one sixty by one sixty watt. M G की वैल्यू हमने आके पुट कर दी थी 400, तभी हमने स्टार्टिंग में डिफाइन कर दिया था। तो नेक्स्ट क्या आएगी, power फॉर गर्ल बी, क्या आ जाएगा, same formula M G H by में टी। एम जी की वैल्यू क्या है 400, टी की वैल्यू क्या है उसके लिए 50, एंड यहाँ पर क्या है, अ, एम जी एच, एच की वैल्यू सॉरी यहाँ पर क्या है 8, तो नीचे टाइम की वैल्यू क्या है हमारे पास 50, कैंसिल हो जाएगा, फाइव एट ज़ा फोर्टी, तो यहाँ क्या बन जाएगा एट एट ज़ा सिक्सटी फोर वॉट। तो power फॉर गर्ल ए क्या आई 160, और जो power फॉर गर्ल बी आई हमारे 64 वाट। नेक्स्ट हम न्यूमेरिकल देखते हैं, an electric heater is rated 1500 watt. अब जो वाट की वैल्यू है हमें कुछ देखने की जरूरत नहीं है, हम सीधा लिख देंगे power, बिकॉज वाट हमें, हम यूनिट से चेक कर सकते हैं कि हम ये किसकी वैल्यू ले रहे हैं। तो 1500 वाट है तो power की value. Next how much energy, हमें क्या निकालना है, Energy. Energy समझते हैं तो Energy का मतलब work डन भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं कि हमें क्या चीज़ हमें फाइंड आउट करनी है। Does it use in 10 hours, 10 hours की वैल्यू है तो क्या गिवन होगा, डेफिनेटली टाइम गिवन होगा, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं क्या निकालना है हमने, Energy. अब power और टाइम किससे रिलेटेड है, work डन से रिलेटेड है, और work डन ही क्या होता है, एक तरह की Energy, बिकॉज दोनों की यूनिट्स क्या होती है, जूल। तो हम पहले देखते हैं power की वैल्यू क्या होती है, work डन अपॉन में टाइम। क्या क्या गिवन है हमारे पास, power गिवन है, टाइम गिवन है, क्या निकालना है हमने, डब्ल्यू। डब्ल्यू क्यों निकालना है, बिकॉज work डन ही क्या होती है, एक तरह की Energy है। हमें एग्जाम में ध्यान देना होगा कि Energy गिवन है तो कैसे हम फॉर्मूले को रिलेट कर सकते हैं work डन से, ठीक है। तो अब हम क्या निकाल सकते हैं, work done is equal to, जब हम क्रॉस करेंगे पी मल्टीप्लाई टी, तो power क्या है हमारे पास 1500, टी क्या है हमारे पास 10 आवर्स, फाइन। तो क्या आ जाएगा हमारे पास 15,000। Work डन की वैल्यू क्या लिख सकते हैं, जूल लिख सकते हैं, और अगर हम इससे निकाल लें वैल्यू तो power की वैल्यू क्या होती है, वाट। टाइम की यूनिट क्या होती है, आर, क्योंकि हमने आर लिया है तो हमारी यूनिट क्या बन जाएगी, वाट आर, ठीक है। इसके बाद अगर मैं इसे, वैसे तो हमारा आंसर आ चुका है, अगर हम इस kilowatt आवर में चेंज करना चाहते हैं, अब सपोज मेरे को मीटर से किलोमीटर में जाना है तो हम क्या करते हैं, डिवाइड बाय थाउजेंड। ग्राम से किलोग्राम में जाना है तो हम डिवाइड करते हैं थाउजेंड। तो ऐसे ही हमने वाट आवर से किलो वाट आवर में जाना है तो हम डिवाइड किससे करेंगे, थाउजेंड से। तो हम क्या लिख सकते हैं, fifteen thousand divide by thousand. तो मेरे पास क्या आ जाएगा, फिफ्टीन किलो वाट आवर। मतलब किलो पे जब हम जाते हैं तो हम थाउजेंड से डिवाइड करते हैं, किलो से सिंपल में जाते हैं तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई। ठीक है, ये हमारा हो जाएगा आंसर। इसके बाद हम एक और न्यूमेरिकल अपनी एनसीईआरटी बुक से देखते हैं। An electric bulb of sixty watt is use for six hour per day. Watt given है अभी सेम क्वेश्चन की तरह, तो क्या गिवन है, power सिक्सटी वाट। उन्होंने सिक्स आवर दिया, यानी कि क्या दिया होगा, टाइम सिक्स आवर। तो हमें क्या निकालना है, Energy. Energy यानी कि वही बात होगी work डन। तो work डन की वैल्यू क्या आई थी हमारे पास, power मल्टीप्लाई टाइम, तो power मल्टीप्लाई टाइम। अब इन्होंने जो power है वो किस में चेंज कर दिया, kilowatt में, बिकॉज अगर आप आर ले रहे हैं तो आपको kilowatt लेना पड़ेगा पिछले क्वेश्चन की तरह, और अगर आप यहाँ सेकंड्स ले रहे हैं तो वहाँ पर वाट से काम चल जाएगा। ठीक है, तो वहाँ पर वाट है और यहाँ पर आर है, तो हमें आर के साथ क्या लेना होता है, kilowatt. अब वाट से जब मैं kilowatt में जाऊँगी क्या करूँगी, थाउजेंड से डिवाइड। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, सिक्सटी को थाउजेंड से डिवाइड करते हैं। अभी हमने पिछले क्वेश्चन में भी देखा है, ग्राम से किलोग्राम में थाउजेंड से डिवाइड, मीटर से किलोमीटर में थाउजेंड से डिवाइड, वैसे ही वाट से kilowatt में थाउजेंड से डिवाइड, कैंसिल हो जाएगा, यहाँ रह जाएगा zero point zero six kilo watt. तो हमारा आंसर क्या आ गया, zero point zero six kilo watt. तो power की वैल्यू है zero point zero six, time है सिक्स आवर, जब हम मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास energy की वैल्यू आ जाएगी। फाइन, इसके साथ हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है।